हमने रख्या, बाहर सरकार की तक्निकी सलागार समिती ने 21-23 को अपना नेड़े पारिट किया है, जिसमें किसानों की जीत हुई विभागो रियान सरकार के परती समेदल सील है, तक्निकी सलागार समिती ने अपने नेड़े में पूरों में पारिट हुए राज्य तक्निकी सल पाकर किसानों में खुची की लेहर दोड़ गई, किसान टंकी से नीचे उतर गए, ता किसानों ने वहां से दर्णा भी स्वाप कर दिया, किसानों को मौज़ारासी भीमा कंप्री जो आरा सिगरी करने की आसा है, अभी भी मंत्री ने हाउस को मिश्काइड किया, जो बात मंत् की ने कई की दर्णा स्मापत हो गया, आज भी टोप्टा तखील के अंदर धर्णा लगा हुआ है, आज भी किसान उसी कलेम को लेकर के दर्णे पे बैठे हैं, डिप्ती कमिश्टर के साथ जब फैसला हुआ था, तब ये फैसला हुआ था, कि जब तक सम किसानों के खाते मे एक एक पैसा नहीं आ जाएगा, हम टंकी से तो उतर रहे हैं, देकिन हमारा धर्णा जो है, तब तक जारी रहेगा, जब तक सब किसानों के खाते में पूरे के पूरे पैसे नहीं आ जाएगे, ये जो बात मंतिरी ने कही है, ये भी आउसको मिश गई करने वाड़ी बात है कि दर्णा समापत हो गाए, इनको इस बात की जानकारी लेनी किया थी, इप्टी कमिश्र से पूछना चीये था, कि वहाँ दर्णा चल रहे हैं, पहले ये ही बता जो नहीं इसी बात काई, कि आपके पाद जानकारी है, इस बात की दर्णा समापत हो गया, हैं, क्या जानकार आप पूछ रहा है पूछ रहा है पूछे मैं जवार दोंगा एक बार कि अधकारिक ब्यान दे दो जान तो यहां दे दिया ना पिर इससे बड़ा ब्यान और किसे बड़ा और क्या जूट हो लेगे आज भी दढ़ने पे बैठें किसान अरी आउस में कहा रहे हैं कि दढ़ना अभी भी आप टेलीफोन करके पूछ सकते हो मैं उसमें पूछ के बताजिए टेलीफोन पर बिढ़ने पर बैठें पर नहीं बैठें अपना सप्लिमेंटर पूछे जो भी प्रसन कुछना है अचै वह बात आगी न कि आप सिर्फ प्रसन कुछे मंतरी जूट बोलता है हम सुनते रहे वह जवाब दोंगा आप अपना प्रसन पूछो जो भी आज मंतरी जूब देंगे गरत साही वह आपने देखना है जूट वोले उस पर क्या कारवाई वो छिले ले लिए भी वर्स 2022 में फसल के बारे में विमा कंपनी जिसका नाम एगलिकल्टिनिस्वरस कंपनी है फसल की कटाई की पर्तिक्रिया प्यापत्ति दर्ज करने की वज़े से विमा क्लेम में आज़गी में देरी हुई मैं मंतिरी जी से पूछना चाहता हूँ कि 2022 के अंदर सरकार ये बताए कि 2022 में खरीब की फसल के विमे की आज़गी में देरी होड़े का कारण क्या था और किस कारण की विज़े से किसानों को 2023 तक विमे के कलेम के लिए परदर्शन करना पड़ा दर्णा देना पड़ा पाणी की तंकी पे चटड के सरकार को चेताना पड़ा नब्य दिन तक किसान जो है दर्णे पे बैठे रेपन है और जब नब्य दिन में एक बार भी डिप्टी कमिश्टर ने या एगलिगल से डिपार्टमेंट के या इस इंसरेंस कंप्री से जुड़े वे किसी अधिकारी ने जाकर कि उनकी बात नहीं सुनी तो उन्होंने मज हो करके ये खैसा लिया कि हवे सरकार को चेताने के लिए अब कोई और अगला कथिन कदम उठाना पड़ेगा चार किसान जो है नरायन खेडा गाउं की तंकी के उपर जाकर के चड़े और वहां भी सोड़ा दिन तक जब वो तंकी पे चड़े रे तब जाकर के डिप्टी कम मिश्णर ने उनके साथ बात्चीत शुरू करी रो बात्चीत भी उससे शुरू नहीं करी कि तंकी पे चड़े वे किसान को उतारने की बात जब टोल रोक दिया गया है तोल के उपर आ जा रहा हूं किसान आकर कि बैठ लिए तब जाकर के सरकार ने मजबूरी में बात कर र जो मिटिंग होई अधिकारियों की जो मिटिंग आपने बताई है इसके अंदर कि सेंटर की सरकार के साथ मिटिंग कर ली और मिटिंग में फैसला हो गया कि आपको क्लेम दे दिया जाएगा आप एक साल तक क्यों सोई रहे हैं ये पैसा जब दो जार बाइस का दो जार है कि किसान को हर चीज के लिए मजबूर होकर के रस्ते रोगने पड़ते हैं मजबूर होकर के दढ़ने देने पड़ते हैं मजबूर होकर के परदर्सन करने पड़ते हैं आदोलन करने पड़ते हैं चाहे सुरुजब की खरीद की बात हो सर्शों की खरीद की बात हो चाहे क आज कलेम में तुम्हारी क्या सी थी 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 आज कलेम में तुम्हारी क्या सी थी थी ये तुम्हारे सामरे एक वरस हो गया किसानों को एक वरस से किसान को जो है उसका कलेम का पैसा अफ तक सरकार ने नी दिया क्या सरकार जो है जो एक वरस का कलेम जो किसान का ड्यू है वो पै तुम्हारी सरकार करेगी तुम्हारी सरकार की बेकाइद्गी की वजए से उस किसान को एक वरस तक इन सब मुसीबतों को जेलना पड़ा आप बैठे बैठे दात निकार लेगे चंद से कम यह सोचनी की बार किया है